दोस्तो इस festive season में एक अच्छी सी 43 इंच की 4K LED TV खरीदने की सोच रहे हैं और confuser की कौन सी खरीदे तो आप एक बिल्कुल सही वीडियो पे आये हैं आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को पताने वाला हूँ इंडेम में मिलने वाले कुछ best 43 इंच के 4K LED TV के models जो की अलग-अलग price range में आते हैं जिनको आप consider कर सकते हैं अपने घर के लिए तो वीडियो को end तक जरूर देखना और वीडियो में आगा बढ़ने से पहले आप लोगों से एक चोटी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना जिससे हमारी बहुत जदा हेल्प होगी और आपको भी इसी तरह की informative वीडियो मिलते रहेंगी तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो अगर पहले बात करें 20-25 जार रुपे के बजट में आने वाली बेस्ट 43 इंच 4K टीवी तो आप कंसिडर कर सकते हैं Xiaomi की A Pro 4K Smart TV इसके अंदर आपको 4K resolution देखने को मिल जाता है जो क्या आता है 60Hz की refresh rate के साथ Dolby Vision HDR 10 Plus HLG support मिल जाता है इस TV में आपको मिलता है VA panel और इसके अंदर आपको AI picture engine देखने को मिल जाता है इसमें आपको 30W की speakers देखने को मिलते हैं with Dolby audio support और इसमें आपको Google TV support देखने को मिल जाता है जो क्या आता है Xiaomi के patch wall integration के साथ इसमें आपको 3 HDMI port, 2 USB port और Bluetooth connectivity देखने को मिल जाती है इसमें आपको Dynamic Backlight Control देखने को मिलता है Auto Low Latency mode देखने को मिलता है gaming के लिए और Chromecast built-in देखने को मिल जाता है screen mirroring के लिए अभी इस समय ये around 24,000 रुपे के आसपास Amazon पे listed है और अगर आप card को use करेंगे तो इस पे आपको और additional discount देखने को मिल जाएंगे 20-22,000 रुपे के आसपास आराम से पढ़ जाएगी credit card use करके इसके अलावा आप Xiaomi की दूसरी TV को भी consider कर सकते हैं जोकि है Xiaomi की X-series की 4K LED Smart TV ये around 26,000 रुपे के आसपास आपको Amazon पे समय मिल जाएगी और अगर आप दूसरे brand के जाते हैं तो आप Hisense की इस TV को भी consider कर सकते हैं ये आपको और भी सस्ती बढ़ जाएगी क्योंकि इस पे आपको additional 1,000 रुपे का coupon देखने को मिलता है तो links आपको description box में मिल जाएंगे इन सभी TV के जो भी आज की वीडियो में दिखाने वाला हूँ तो उन पर जाके आप इन पर जो भी coupon अवेलेबल है उनको चेक कर सकते हैं और जो भी card के discount है वो भी check कर सकते हैं आप वीडियो में आगे बढ़ें और देखें आराउंड 30,000 बे के बजट में आने वाली बेस्ट 43 इंच की टीवी तो आप पहले देख सकते हैं हाइसेंस की इस 43 इंच की 4K Ultra HD TV को इसमें आपको quantum dot technology देखने को मिलती है जो कियाती है mini LED और local dimming के साथ जिससे आपको काफ़ एची brightness देखने को मिलती है Dolby visual HDR 10 और HLG का support मिलता है जिससे आपको काफ़ एची dynamic range इसमें मिलती है 24 watt की speaker देखने को मिलते हैं जो कियाते है Dolby atmos और Dolby audio के साथ और इसमें आपको मिलती है 120 Hz की refresh rate Smart TV है Google TV के platform पे काम करती है तो आप इसमें Netflix, YouTube, Prime Video जैसे apps को use अराम से कर पाएंगे इसमें आपको 3 HDMI port देखने को मिलते हैं दो USB port मिलते है Bluetooth, Wi-Fi और Ethernet connectivity देखने को मिल जाती है इस समें around 27,000 रुपे के आसपास आपको Amazon पे मिल जाएगी इसके लावा अगर आपको थोड़ा बज़ट जादा है तो आप Amazon की इस TV को भी consider कर सकते हैं इस पे आपको 1000 रुपे का additional coupon भी देखने को मिल जाता है इसके लावा अगर आपको LG की TV चाहिए तो आप LG के इस model को भी consider कर सकते हैं दोस्तों आप देखते हैं 40,000 रुपे के budget में आने वाली बेस्ट LED TV तो आप consider कर सकते हैं Sony BRAVIA 2 Series 43-inch 4K Ultra HD TV को इसके दर आपको HDR10 HLG का support देखने को मिल जाता है Dolby Audio देखने को मिल जाती है जिसके लिए आपको 20W का speaker इसमें मिलता है 4K LED TV है 178 degree के viewing angle देखने को मिल जाते हैं और 68 की refresh rate देखने को मिल जाती है Smart TV capabilities के साथ यह आती है Google TV है तो इसमें आपको सारे apps का support देखने को मिल जाता है Netflix Prime Video YouTube जैसी connectivity के लिए इसमें आपको 3 HDMI port एक USB port देखने को मिल जाता है बाकी इस समय around 40,000 रुपे के असपास Amazon पर लिस्टेड है Additional card के discount लगा के आपको काफ इची price पर यह मिल जाएगी और आज की वीडियो के लिए बचितना ही वीडियो में दिखाएगे सभी TV के links आपको description box में मिल जाएगे Consulated कोई भी question है कोई भी query है तो comment करके पूछ सकते हैं धन्यवाद दोस्तो